पर्धान मंतरी मोधी जी का विकास अच्छा चला है नौ साल साशन सुछाजन का काम भी अच्छा चला है अब सूरज की रोश्णी में चमगादर को नजर ना आए तो इसमें सूरज का कोई दोश नहीं है इससे पहले मुसलमानों को डराया गए बीजेपी आ जाएगी तो यह पिछले नौ सालों में जितना फैयादा मुसलमानों को मिला इससे पहले किसी सरकार में नहीं मिला यह सभी करते हैं तो आपको नहीं बुलाया तो आप तारीफ कर रहे हैं नहीं कर रहा हूं मैं काम की तारिफ कर रहा हूं किसके नरंद्र मोदी सरकार के काम की तारिफ कर रहा हूं योगी सरकार के काम की तारिफ कर रहा है काम धरातल पर दिख रहा है यह कौन से पांच काम बताई है 20% मुसलमान थे 34% आवास मिला है राशन मिला है रुजगार मिल सब्सक्राइब ने बड़ी के आए तब से हमको सब्सक्राइब पाइसा मिला हमने घर बनवाया है घर बनवाली है तो इसके लिए सरकार ने तो रिश्वत उष्षत भीली होगी तब तो दिया होगा नहीं जाएगा कोई कोमन सेटे एक देश में एक कानून उसमें हिंदू मुसल्मान सब आएगा यह मुसलमानों का खिलाफ तो नहीं है बहुत ज़्यादा मुसल्मान क्या सोचता है इसको लेकर मुसल्मान क्या सोचेगा यह कि सब एक कानून है सब लोग जो है एक भाई है हिंदू मुसलान हर लोग हिंदुस्तान में और सब लोग एक जैसे हैं सब को एक कानून है कोई डिक्कत के बात नहीं है समाजवादी पार्टि के सांसद हैं वह कि देश शरीयत से चलेगा कानुन से नहीं चलेगा फिर नाएप आलिका में जाने कि क्या जरूरत है खून का बदला खून का बदला खून बहन का हिस्सा आप नहीं देंगे आप शिविल समाउ पुट में जायेंगे तो हर काम जो आपका फाइदे वाला मामला है वहाँ आप चले जाते हैं कोट में नयाई पालिका में और सरीयत को नहीं मानते उसको फालो नहीं करते तो आप दो तरह की जिंदगी जी रहें अगर आपको सरीयत को मानना है तो सरीयत के सारे कानून को आपको मानना होगा तो मान हम आयुस्मान कार्ट से फायदा उठाएं हमारी मा का दोनों आख का आपरेशन हुआ आयुस्मान कार्ट के पढ़ान मंत्री जी की युजना के तहत हमको फायदा मिला तो हम क्यों नहीं ओड़ दें उनके साथ खुल करके हम लोग रहेंगे 24 में आप लोग तो राहूल गांदी कह रहे हैं कि देश का मुसल्मान मेरे साथ है बहुत डरा हुआ है अमेरिका गए थे राहूल गांदी वो कहे हमारे यहां बहुत इस्तिती खराब है और देश का मुसल्मान बहुत डरा हुए कितने डरे हुए आप तो 2024 मून को जवाब झाल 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 प्पार प्मच्रा का डिस यहागा को सुरा पार एफ